आज हम देखेंगे मिसिंग नंबर के छः से आठ मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन जो आपके एग्जाम में बार बार रिपीट होते हैं और इसी टाइप के पैटर्न आपको देखने को मिलते हैं एग्जाम में। तो चलिए देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन। अब यहाँ पर पहले हमें ऑप्शन की भी हेल्प लेना है और यहाँ पर कौन सा पैटर्न बन रहा है वो भी देखना है। अब यहाँ पर देख रहा हूँ मैं सेवन है, सेवन के नियरेस्ट जो है क्वेश्चन मार्क है। अब सेवन से छोटी संख्या आएगी तो मैं यहाँ पर देखता हूँ ऑप्शन को, तो ऑप्शन में यहाँ पर सेवन से सारी बड़ी संख्या है, तो मतलब कि यहाँ पर आपका जो मेथड जो लग रही होगी वो क्लॉकवाइज मेथड लग रही है। कौन सी लग रही है बच्चों? क्लॉकवाइज मेथड। क्लॉकवाइज देखिए सात से पंद्रह, अब मुझे सात से पंद्रह जाना तो मैं क्या करूँगा, इंटू टू प्लस वन, सात दूनी चौदह प्लस एक पंद्रह। फिर यहाँ पर इंटू करा पंद्रह दूनी तीस प्लस एक क्या था, कितना हो गया इकतीस, इकतीस इंटू दो करा मैंने, कितना हो गया यहाँ पर sixty two plus one sixty three. That means यहाँ पर सीरीज चल रही इंटू टू प्लस वन की, तो वन ट्वेंटी सेवन का इंटू टू करेंगे तो two fifty four plus one two fifty five इसका आंसर होगा। तो बस हमें ध्यान रखना है कि एग्ज़ाम का ये पैटर्न जो है किस टाइप से पैटर्न पूछा गया है, ठीक है। ऑप्शन की भी हेल्प लेना है, जैसे कि अभी हमने ऑप्शन की हेल्प ली और यहाँ पर हमने क्लॉकवाइज मेथड इसमें लगा दी। चलिए बच्चों अगला क्वेश्चन देखते हैं इंपॉर्टेंट जी। चलिए अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो एग्जाम में बहुत बार आता है। अब यहाँ पर जो है ये थ्री बाय थ्री का मैट्रिक्स है और आपको क्वेश्चन मार्क दिख रहा होगा कि इस जगह यहाँ पर क्या आंसर आएगा, ठीक है। अब यहाँ पर क्या उत्तर आ सकता है वो देखते हैं हम। अब सबसे पहले आइडेंटिफाई करते हैं पैटर्न, तीन बाय तीन का मैट्रिक्स है तो आइडेंटिफाई करते हैं यहाँ पर क्या आ सकता है। अब मैं सबसे पहले रो देख रहा हूँ, सबसे बड़ी डिजिट कौन सी, ट्वेंटी, ठीक है, नाइन, नाइन है, फोर है और ट्वेंटी है। तो आप यहाँ पर माइंड सेट करिएगा जो सबसे बड़ी डिजिट है उसको मैं कैसे ला सकता हूँ। यहाँ पर आठ, पंद्रह, फिर बारह जो सबसे बड़ा है, तो यहाँ पर मेरे माइंड में आ रहा है कि यहाँ पे सबसे बड़ी संख्या लाना है। अब नाइन और फोर से मैं सब बीस कैसे ला सकता हूँ। अब यहाँ पर नाइन के टेबल में तो ट्वेंटी नहीं आएगा, फोर की में आ सकता है, या फिर इनका अगर डिफरेंस देखता हूँ मैं, नाइन माइनस फोर कितना आ गया फाइव, और मल्टीप्लाई कितना कर दे इसमें जो ट्वेंटी आ जाए, तो मैंने फाइव इसमें फाइव में फोर का मल्टीप्लाई करा है तो ट्वेंटी आया। तो अभी मैं फिफ्टी परसेंट सही जा रहा हूँ। सेकेंड में भी यही चीज़ अप्लाई करता हूँ तो अगर यह आंसर आता है तो मैं सही हूँगा। एट माइनस थ्री कितना, सॉरी एट माइनस फाइव कितना हो गया, थ्री हो गया, और किसका मल्टीप्लाई करा था मैंने फोर का, तो यहाँ पर भी फोर का कर रहा हूँ तो कितना आ रहा है ट्वेल्व। दैट मीन्स मैं हंड्रेड परसेंट करेक्ट हूँ। तो सेवन माइनस सिक्स करता हूँ वन, वन में फोर का इंटू करता हूँ तो कितना आ जाएगा आपको बच्चों, फोर आ जाएगा। तो आंसर यहाँ पर क्या हो गया, यहाँ पर फोर हो गया। तो बिल्कुल मैं जैसे पैटर्न बता रहा हूँ, कुछ हेल्प ऑप्शन की है, ऑप्शन से हेल्प लेंगे, कुछ जो है हम यहाँ पर पैटर्न जानने की कोशिश करेंगे, ठीक है बच्चों। अगला क्वेश्चन आपके सामने मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ये भी सारे सिलेक्ट हुए जो एग्जाम में बहुत बार रिपीट हुए हैं। अब देखिए यहाँ पर ये थ्री बाय फोर का मैट्रिक्स है, ठीक है, थ्री बाय फोर का मैट्रिक्स है। अब यहाँ पर इस ऐसी ऐसा अगर पैटर्न आपको पूछा जाता है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले तो ऑप्शन भी देख लिया हमने, यहाँ पर अब देखते हैं पैटर्न क्या आ रहा है, थ्री बाय फोर। तो आपको जहाँ पर सबसे बड़ी डिजिट दिख रही है, जैसे कि पिछले क्वेश्चन में यहाँ ट्वेंटी दिख रहा था, ट्वेल्व दिख रहा था, तो हमने पैटर्न लगा दिया था। अब यहाँ पर सिक्सटी फाइव, ट्वेंटी और फोर्टी फाइव, तो फाइव, सिक्स और सेवन से मैं सिक्सटी फाइव कैसे ला सकता हूँ, तो माइंड में आपको सोचना पड़ेगा, थोड़ी सी प्रैक्टिस की ज़रूरत रहेगी आपको। मैं पैटर्न जो बता रहा हूँ वही आएगा जी। अब मुझे सिक्सटी फाइव लाना, तो सिक्सटी फाइव जो है फाइव, सिक्स और सेवन का स्क्वायर करता हूँ, सिक्सटी फाइव से ज़्यादा आ जाएगा, ठीक है। तो अब मैं क्यों ना यहाँ पर सिक्स और सेवन जो है, सिक्स टू जो ट्वेल्व प्लस वन थर्टीन आ रहा है, तेरह हो गया। तेरह में अगर पाँच का इंटू करता हूँ मैं, मैं बस लगा के ऑब्जर्व कर रहा हूँ, तो कितना आ रहा है सिक्सटी फाइव। तो यहाँ पर ट्वेंटी लाना है, तो थ्री प्लस टू कितना हो गया फाइव, फाइव फोर जो ट्वेंटी, मतलब कि मैं करेक्ट जा रहा हूँ कि फोर में कितना ऐड करूँ जो नाइन से मल्टीप्लाई करने पर फोर्टी फाइव आ जाए। तो यहाँ पर मैं अगर फोर में वन प्लस करता हूँ फाइव हो गया, फाइव फोर जा सॉरी फाइव नाइन जा फोर्टी फाइव, तो फोर्टी फाइव इसका क्या हो गया आंसर हो गया। तो सबसे बड़ी डिजिट आपको दिख रही तो वो आंसर लाने की कोशिश करना आपको। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन आपके सामने आ चुका है बच्चों, ठीक है। अब यहाँ पर है six three four eight eighteen two three twenty seven पंद्रह पाँच क्वेश्चन मार्क और नाइन। अभी वापस से थ्री बाय फोर का मैट्रिक्स दिया है आपको, वो सबसे बड़ी डिजिट मुझे देखूं तो ये सिक्स एटीन और फिफ्टीन दिख रही है और नीचे एट तो ठीक है ट्वेंटी सेवन दिख रही है। तो इसमें अब पैटर्न में अप्लाई करता हूँ कि कौन सा पैटर्न मैं लगा सकता हूँ। अब मुझे यहाँ पर ये सेंटर वाला पैटर्न लेता हूँ कि ट्वेंटी सेवन या फिर एटीन कैसे ला सकता हूँ। अब अगर मैं अठारह को जी अप्लाई करता हूँ, मैं अठारह को डिवाइड करता हूँ दो से तो कितना आ रहा है नौ आ रहा है। नौ में अगर तीन का मल्टीप्लाई करता हूँ तो कितना आएगा सत्ताईस, ठीक है सत्ताईस। अभी मैं फिफ्टी परसेंट करेक्ट हूँ, हंड्रेड परसेंट करेक्ट नहीं हुआ। अब अगर मैं यहाँ पर यही पैटर्न अप्लाई करता हूँ फिफ्टीन के इस पर, ठीक है, मैंने ऊपर दोनों को डिवाइड करा है। फिफ्टीन को अगर फाइव से डिवाइड करता हूँ तो थ्री आ रहा है। थ्री में किसका मल्टीप्लाई करूँ जो नाइन आ जाए थ्री का, तो आंसर क्या हो जाएगा थ्री। इसमें भी अप्लाई करके देखते हैं, सिक्स को डिवाइड कर रहा हूँ थ्री से तो टू आ रहा है, टू फोर जा कितना हो रहा है एट, मतलब कि मेरा जो पैटर्न जो था ये करेक्ट था। फर्स्ट वाले में अप्लाई करें तो आप फिफ्टी परसेंट करेक्ट हो, सेकंड में अप्लाई करें तो फिफ्टी परसेंट, मतलब आप हंड्रेड परसेंट थर्ड वाले में यही चीज़ अप्लाई कर सकते हैं, तो हंड्रेड वन डैम श्योर आपका आंसर आ जाएगा।
चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, सारे मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन चॉइस करें मैंने। देखिए, अब यहाँ पर two fifty hundred ten one twenty four बारह, तीन सौ साठ और सात सौ चौवालीस। तो नीचे वाली संख्या मेरे को सबसे बड़ी दिख रही है तो ये मेथड अप्लाई कर सकता हूँ। तो क्यों ना मैं एक सौ चौबीस लाना है मुझे तो अब मैं यहाँ पर क्या अप्लाई कर सकता हूँ? पचास प्लस दस कितना हो गया? साठ और साठ में दो जोड़ दिए बासठ। बासठ आ गया। अब बासठ मुझे दिख रहा है और एक सौ चौबीस, अगर सिक्सटी टू में टू का इंटू करता हूँ मैं तो छः दूनी बारह छः दोनों चार, एक सौ चौबीस आएगा। मतलब कि इन सबको प्लस करने के बाद दो से इंटू करा जा रहा है। वैसे ही तीन सौ साठ प्लस बारह, तीन सौ बहत्तर। तीन सौ बहत्तर का डबल करेंगे तो कितना हो गया पैंतीस दूनी? हम्म, ठीक है। तो यहाँ पर अगर तीन सौ साठ, तीन सौ सत्तर, तीन सौ बहत्तर को डबल करें तो देखो दो दूनी चार आ रहा है, ठीक है, सात दूनी चौदह, वापिस से चार आ रहा है, मतलब कि आपका डबल करने पर सबको प्लस करना है और डबल करेंगे तो कितना तेरह सौ चौसठ, तेरह सौ चौंसठ आएगा। तो इन चारों ऑप्शन में से आपको बताना है क्या आएगा यहाँ पर क्वेश्चन मार्क की जगह, ठीक है। जितने पैटर्न मैं बता रहा हूँ उतने मोस्ट टाइम पे, देखिए ये तो मोस्ट टाइम पे क्वेश्चन दिखेगा आपको, जी हाँ। अब देखिए यहाँ पर पूरी सीक्वेंस में सब तीन डिजिट के नंबर हैं और उसने आपको यहाँ क्वेश्चन मार्क दिया है, मतलब कि आपको हिंट दी इन दोनों नंबर से ये नंबर कैसे ला सकते हैं, इन दोनों नंबर से ये नंबर कैसे ला सकते हैं। तो मैं अप्लाई करता हूँ पैटर्न। अब ऑप्शन भी आपके सामने है। अब इसको फास्ट कैलकुलेशन कैसे करना है, तो देखो 836 को 800 मान लेता हूँ मैं और 112 को 100 मान लिया। मुझे जल्दी कैलकुलेशन करना है कि 36 प्लस 12 कितना होगा, ये नहीं है तो कितना हो गया 900। 900 को अगर मैं ये 300 तक जाना तो 3 से डिवाइड कर दूँ मैं, तो वैसे ही 36, जी हाँ 36 प्लस बारह अड़तालीस, अड़तालीस को अगर मैं 3 से डिवाइड कर रहा हूँ 16, तो मतलब कि इन दोनों टर्म को अगर मैं प्लस करके 3 से डिवाइड करूँगा तो मेरा आंसर यहाँ पर आ जाएगा। जी हाँ 420 और 213 इन दोनों को प्लस करेंगे और 3 से अगर डिवाइड कर रहे हैं, जी हाँ चार सौ दो सौ छः सौ, छः सौ हो जाएगा और छः सौ प्लस यहाँ पर 33, जी हाँ तो 3 से डिवाइड करें तो 211 समथिंग आएगा। आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा और रेगुलर क्लास आपको रीजनिंग की मिलती रहेगी शॉर्ट ट्रिक के साथ में। जी हाँ, thank you so much.